हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, आज है 27 अक्टूबर। अभी अभी न्यूज़पेपर के माध्यम से यूपी एनएचएम के लिए नई नोटिस आ चुकी है। आप सभी लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूं। सबसे पहले इन्फॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल पर दी जा रही है, तो जल्दी से पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। देखिए, मैं आपको बता दूं, जनवरी 2024 में जो है यूपी एनएचएम की तरफ से सीएचओ ऑफिसर की जो है 5582 पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी। मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर 5582 पदों पर UP NHM CHO ऑफिसर की जो वैकेंसी निकाली गई है इसका डीवी कब होगा। तो मैंने बोला था कि अभी आपकी वैकेंसी बढ़ेगी, वैकेंसी बढ़ने के बाद जो है आपका डीवी होगा। लेकिन मुझे नहीं पता था कि वैकेंसी बढ़ने के बाद जो है आपके एप्लीकेशंस को जो है रीओपन कर दिया जाएगा। लेकिन अभी जो है बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, वैकेंसी आपकी बढ़ चुकी है, रिवाइज वैकेंसी आ चुकी है। इसके साथ ही आपके एप्लीकेशंस को जो है रीओपन कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी अपडेट है। वैकेंसी पाँच हज़ार पाँच से पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी से बढ़कर सात हज़ार चार सौ एक वैकेंसी हो चुकी है। सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि आपकी वैकेंसी हंड्रेड परसेंट बढ़ेगी, रिवाइज्ड वैकेंसी यहाँ पे जारी की जाएगी। यूपी एनएचएम एमडी मैडम से जो है अपडेट मुझे मिल चुकी है, हंड्रेड परसेंट मैंने बोला था। अगर आपने मेरा रेगुलर वीडियो देखा होगा तो आप सभी को पता है, मैंने बोला था पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर जो वैकेंसी है उसमें थोड़ा सा डिले होगा क्योंकि उसकी वैकेंसी बढ़ने वाली है। तो बिल्कुल वैकेंसी बढ़ चुकी है। और फिर बोला था कि बाद में डीवी होगा जब आपकी वैकेंसी बढ़ जाएगी, लेकिन अभी देखोगे आपकी वैकेंसी बढ़ चुकी है। इसके साथ ही आपकी जो एप्लीकेशंस है रीओपन कर दिए गए हैं, 28 अक्टूबर से ऑनलाइन शुरू हो जाएगा। इसके लिए अलग अलग न्यूज़पेपर में जो है नोटिस आ चुका है। मैं देखिए, मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि सर नोटिस निकल के आ रही है, लेकिन फेक नोटिस है, रियल नोटिस है, कंफर्म नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, अलग अलग न्यूज़पेपर में नोटिस आ चुकी है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल नोटिस है, ऑफिशियल नोटिस है। कैसे नोटिस देखना है, नोटिस का प्रूफ भी मैं, नोटिस का प्रूफ भी जो है मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। सबसे पहले जल्दी जल्दी मैं आपको अपडेट यहां पे दे रहा हूं। कुछ गलतियां हो सकती हैं रीडिंग करने में, वीडियो बनाते वक्त कुछ गलती हो सकती है, मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। कोशिश करूँगा अच्छे से मैं आपको जानकारी दे दूँ। सबसे पहले UP NHM CHO भर्ती 2024, देखिए यूपी एनएचएम की तरफ से पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर जनवरी 2024 में वैकेंसी निकाली गई थी, लेकिन अभी जो है वैकेंसी बढ़ चुकी है, रिवाइज वैकेंसी आ चुकी है और जो पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी, अब वैकेंसी बढ़ चुकी है और वैकेंसी हो चुकी है सात हज़ार चार सौ एक वैकेंसी हो चुकी है और ये सी एच ओ ऑफिसर की वैकेंसी है। अभी जो है पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर जिन्होंने फॉर्म भर दिया है उन्हें दोबारा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है अब आप लोग 28 अक्टूबर से फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि जो है 17 नवंबर 2024 रखी गई है। इसके लिए डिटेल्स में नोटिस आ चुका है। तो चलिए दोस्तों शॉर्ट नोटिस यहाँ पे कॉरिजेंडम नोटिस देख लेते हैं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो पल पल की अपडेट के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, क्योंकि मैंने बोला था कि लास्ट अक्टूबर में आपको 100% अपडेट देखने को मिलेगी। अक्टूबर में अपडेट आ चुकी है। चलिए नोटिस यहाँ पे देख लेते हैं। नोटिस दिखाने से पहले मैं आपको बताऊंगा कैसे नोटिस देखना है और नोटिस का प्रूफ भी दिखाने वाले हैं। अभी यहाँ पे देखिए कटिंग मैंने ले रखी है, पूरी कटिंग मेरे पास है। दैनिक जागरण न्यूज़पेपर में देखोगे कटिंग मिल जाएगी और भी अलग अलग न्यूज़पेपर में आपको कटिंग मिल जाएगी, ध्यान से आपको देखना है। Dainik Jagran, Amar Ujala, Hindustan e paper, English newspaper में आपका कॉरिजेंडम नोटिस जारी कर दिया है। यहाँ पे देखिए दैनिक जागरण, दैनिक जागरण लखनऊ ई पेपर में आपको देखना है, या फिर दैनिक जागरण लखनऊ संस्करण में आप लोग देखोगे पेपर में आपको मिल जाएगी। लखनऊ जागरण पेज नंबर सिक्स, दैनिक जागरण लखनऊ 27 अक्टूबर 2024, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, ये आप लोग देख सकते हो। पेज नंबर सिक्स, दैनिक जागरण लखनऊ 27 अक्टूबर 2024, ये पेज मैंने पूरी ले रखी है। और पेज नंबर सिक्स जैसे आप लोग नीचे आओगे यहाँ पे देखिए नोटिस पब्लिश कर दी गई है, बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस आ चुकी है। अब 24 घंटे के अंदर, यानी कल है 28 अक्टूबर, कल जो है सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे के आसपास है, 28 अक्टूबर 11 बजे के आसपास आपका जो यह नोटिस है, कॉरिजेंडम नोटिस है, यूपी एनएचएम की वेबसाइट पर मिल जाएगी और कल से आपकी ऑनलाइन शुरू हो जाएगी। कल सुबह 11 बजे आपकी ऑनलाइन शुरू हो जाएगी। यूपी एनएचएम की वेबसाइट से आप लोग फॉर्म भर पाएंगे। ज़बरदस्त अपडेट है और ये नोटिस है। यहाँ पे देखिए ये नोटिस पब्लिश की गई है, नोटिस की डेट यहाँ पे मेंशन है 25 अक्टूबर 2024, सब कुछ मेंशन है इस नोटिस में, आप लोग देख सकते हो। क्लियर है, मैंने इस नोटिस को दिखा दिया है, नोटिस का प्रूफ मैंने दिखा दिया है। चलिए अब नोटिस देख लेते हैं। देखिए ये नोटिस है और यहाँ पे देखिए नोटिस मेंशन है, ऊपर इंग्लिश में जानकारी दी गई है, नीचे हिंदी लैंग्वेज में जानकारी दी गई है, आप लोग देख पाएंगे। और यहाँ पे भी देखिए यूपी 221450 दिनांक 26 अक्टूबर 2024 विज्ञापन वेबसाइट www.upgovernment.nic.in पर उपलब्ध है। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की वेबसाइट पर भी जो है विज्ञापन के लिए नोटिस पब्लिश किया गया है। और ये जो विज्ञापन की डेट है, ये जो विज्ञापन जो है पब्लिश करने के लिए बोला गया है 26 अक्टूबर 2024 को बोला गया है। इसका यूपीआईडी है two two four one two two one four five zero, यानी कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो चुका है। ये रियल नोटिस है, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है, आप लोग देख सकते हो। चलिए दोस्तों अब जल्दी से यहाँ पे डिटेल्स में जानकारी देख लेते हैं। सबसे पहले ऊपर देखिए, state programme management unit S P M U, national health mission Uttar Pradesh, corrigendum reference number four eight seven seven, date mention है ट्वेंटी फाइव अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे नीचे देखिए, सबसे पहले बोला गया था कि 25 जनवरी 2024 को जो है आपका विज्ञापन निकाला गया था। उस समय दोस्तों पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी पदों पर सीएचओ ऑफिसर संविदा पर वैकेंसी निकाली गई थी और बोला गया था कि जो है हमने पहले बोला था कि वैकेंसी कभी भी हम लोग बढ़ा सकते हैं, कभी भी घटा सकते हैं, उसी का जो है इन्होंने पालन किया है और वैकेंसी आपकी बढ़ चुकी है और ये आप लोग सब कुछ मेंशन है, देख सकते हो। यहाँ पे जो है रिवाइज वैकेंसी आ चुकी है और जो आपकी सैलरी है उसको भी रिवाइज किया गया है। मैंने बोला था कि जो आपकी पीबीआई बोनस है दस हज़ार रुपये हो चुकी है और, और आपकी जो सैलरी है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो चुकी है। ये अपडेट कर दिया गया है, मैंने पहले ही बोला था, नोटिस आया था, नोटिस मैंने आपको दिखाया था। तो ऊपर सब कुछ मेंशन है। और यहाँ पर देखिए पोजीशन नेम दिया गया है community health officer C H O officer. पहले पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी वैकेंसी थी जब पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को निकाला गया था। अभी आपकी जो है रिवाइज वैकेंसी हो चुकी है और सात हज़ार चार सौ एक वैकेंसी हो चुकी है, यानी कि अब जो है वैकेंसी बढ़ चुकी है, सात हज़ार चार सौ एक वैकेंसी हो चुकी है। पहले जो सैलरी मिलती थी बीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी थी आपकी और मैक्सिमम जो है पंद्रह हज़ार रुपये पी बी आई बोनस था, लेकिन अभी देखोगे पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी सैलरी हो चुकी है और मैक्सिमम पी बी आई बोनस दस हज़ार रुपये हो चुकी है। नीचे देखिए इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बता दिया गया है और यहाँ पे देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशंस जो है आपकी 28 अक्टूबर सुबह 11 बजे से शुरू हो जाएगी, यानी कि यूपी एनएचएम की वेबसाइट पर 28 अक्टूबर को जो है 11 बजे के आसपास आपका फुल नोटिफिकेशन आ जाएगी, यानी कि रिवाइज्ड फुल नोटिफिकेशन आ जाएगी। और कल है 28 अक्टूबर, कल सुबह 11 बजे से आपकी ऑनलाइन शुरू हो जाएगी और आप लोग 17 नवंबर शाम को यानी कि 17 नवंबर 2024 रात को 12 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। तो इसके बाद अभ्यर्थियों के लिए विशेष सूचना, इसे पढ़िए। रिक्त पदों की संख्या एवं मानदेय में, मानदेय में जो है हुई वृद्धि के क्रम में उक्त भर्ती में अभ्यर्थियों को अवसर प्रदान किए जाने के दृष्टिगत पुनः आ, पुनः ऑनलाइन आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। पूर्व में जो है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश के अंतर्गत पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी संविदा कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सीएचओ की भर्ती हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या six five two oblique S P M U oblique eight two nine zero दिनांक पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस में जिन आवेदकों द्वारा आवेदन किया जा चुका है उन्हें इस भर्ती प्रक्रिया में उन्हीं दस्तावेजों के आधार पर यथावत सम्मिलित कर लिया जाएगा। ऐसे अभ्यर्थियों को पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। अपितु ऐसे अभ्यर्थी द्वारा पूर्व में किए गए आवेदनों में वांछित संशोधन किया जा सकता है, यानी जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया है।
उन्हें दोबारा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपने पहले कुछ गलतियां कर दी है, कुछ आवेदन में त्रुटि रह गई है, तो आप लोग करेक्शन कर पाएंगे लॉगिन करके। आप लोग जो है 28 अक्टूबर सुबह 11 बजे से आप लोग जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया है वे लोग अपने आवेदन में करेक्शन कर पाएंगे, सुधार कर पाएंगे, साफ साफ बताया गया है। बाकी डिटेल्स वैकेंसीज और डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जो है यूपी एनएचएम की वेबसाइट पर बहुत ही जल्द मिल जाएगी। बाकी कोई क्वेरी करना है तो आप लोग 104 एंड अलग से कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, आप लोग इनसे संपर्क करके डाउट क्लियर कर सकते हो। Mission director national health mission Uttar Pradesh UP NHM की वेबसाइट है। वैकेंसी 7401 हो चुकी है। सैलरी भी यहाँ पे अपडेट किया गया है और इंपॉर्टेंट डेट मेंशन किया गया है। आपकी एप्लीकेशंस को जो है रीओपन कर दिया गया है। बाकी इस नोटिस को आप लोग अच्छे से देख लो, ऑफिशियल नोटिस है, अलग अलग न्यूज़पेपर में आ चुका है। 24 घंटे के अंदर यूपी एनएचएम की वेबसाइट पर आपको यह नोटिस देखने को मिलने वाली है।